रहुआ लोगन के हमार प्रणाम काहालबा हमारा कराकाट के भाई भेहन लोग दिगारा 24 के चुनाव के 6 चरां आज पूरे हो जाएंगे और चार जुन को क्या होगा और इसलिए मैं इस जुनाव में हिंदुस्तान के हर कौने में गया हूँ सालों से राजनीती में काम किया संगठन में काम किया और मैंने देखा है कि बिहार के लोगों में राजनीती का आकलन करने का जो सामर्थ है वो अद्वूत है और बिहार के लोग इन चीजों में इतने पक्के होते है बिहार के लोग इतने पक्के हिसाब किताब के लोग होते है कि वे कभी भी वो वोट दाने से पहले पचास बार सोते हैं कि मेरा वोट बेकार तो नहीं जाएगा ना ये समझ बहुत कम लोगों को होती है जो बिहार को है और इतने लिए बिहार के लोग जब वोट करने जाते हैं तो पहले पक्का देखते हैं बहुत वोट तो डालूँगा लेकिन मेरा वोट बेकार नहीं जाना चाहिए वो सोचता है जिसकी सरकार बनना पक्का है वोट तो उसी को डालूँगा है गनी बिहार कहता बिहार निर्णाख होता है और इसलिए मुझे पक्का भरोसा है कि बिहार के लोग इस बार वोट डाल करके प्रधान मंत्री भी पक्का कर लेंगे साथियों चार जुन की शाम होते होते बिहार में एक और काम होगा बताओं क्या होगा यह अखबार वाले लिखेंगे कि मोधी पविश्वाणी कर रहा है मैं पविश्वाणी ने कर रहा हूँ लेकि मैं आपको बताता हूँ चार जुन शाम होते होते आर्जेडी वाले कहेंगे कि एक कॉंग्रेस ने लुटिया डुबो दी एक दूसरे के कपड़े फारना शुरू करेंगे चार जुन को दूसरा क्या होगा वो भी बता जेता हूँ ये कॉंग्रेस का शाही परिवार क्या करेगा कॉंग्रेस का शाही परिवार पराजय का ठिकरा खड़गे जी के सर पर फोर करके वो विजियस में छुटिया मनाने चला जाएगा और बेचारे खड़गे जी कारिकरताओं का गुस्सा सहते सहते ठक जाएगे बाई और बैनो कॉंग्रेस आर्धेडी और इंडी गड़बंदन को बेस बार बार खारिज कर चुका है नकार चुका है इनके पास नभीजन है इनके पास सिरफ और सिरफ कन्फ्यूजन है इनके पास होसला का नाम और निशान नहीं इनके पास हतासा ही भरी पड़ी है इनके पास नीती नहीं है निल्ले लिने की छमता नहीं है इसरफ नकारा पन लेकर के जी रहे हैं दसकों तक इनकी पूरी राजनी थी दरों और डराओं के मंतर पर चली है लेकिन मोदी ने इनका ये जो डर का गुबारा है ना उस गुबारे को ही फोड़ दिया है और हालत तो ये है कि मोदी उनके डर को भी डराता है साथियों ये इंडी कटबंदन वाले देश को डराते थे देश को ऐसा डराते थे ऐसा डराते थे और सत्तर साल से डराते थे क्या कहते थे आयो दिया में अगर राम मंदिर बना तो देश में बबाल हो जाएगा खुन की नदिया बहेगी आज राम लला भव्य मंदिर में फिराजमान है कोई बबाल हुआ क्या कोई खुन की नदिया बही क्या ये डराने का जुठा खेल चलता था ये नहीं चलता था ये लोग डराते थे सत्तर साल से डराते थे ये कहते थे ये जम्मू कश्वीर से तीन सो सत्तर अगर हटा तो ये पाकिस्तान में चले जाएंगे अगर तीन सो सत्तर हटा तो आग लग जाएगी अगर तीन सो सत्तर हटा तो देश में बम धरा के होंगे भाती भाती की धमकिया वा डर पैदा करना मोदी इनकी न धमकियों से डरा है न कभी रुका है दारा तिन सो सत्तर हटा के नहीं हटा दारा तिन सो सत्तर की दिवार गई के नहीं गई कश्मीर और हिंदुस्तान के बीच की ये दिवार को तोड़ा के नहीं तोड़ा सीना तान के तोड़ा के नहीं तोड़ा मुझे बताईए कहीं आग लगी क्या कोई पाकिस्तान भाग गया क्या देश में बम दवा के हुए क्या डराते थे साथियों ये दरपो कॉंग्रेस और ये दरपो कारजेडी वाले अभी क्या कह रहे है पाकिस्तान के पास पनमान उपम है दरू दरा रहे हैं खुद में मसाला खाली हो गया तो उधर का मसाला दिखाते है इसलिए पाकिस्तान के आतंकी जब चाहे भारत पर हमला करके चले जाते थे ये दरपो को ये कारण मोदी इनकी तरह डरता नहीं है मोदी ने सेना को कहा जाओ गर में कुछ करके मारो आज पाकिस्तान कुछ करने से पहले सौ बार सोता है इसी कॉंग्रेस के राज में आरजेडी के राज में ये नक्सलियों ने सब को डरा करके रखा था मोदी डरता नहीं आज नक्सलियों के सभाई पूर्जोस चल रही है साथियों यही इंडी वाले एक और समकी देते थे ये कहते थे कि बड़े प्रस्टाचारियों पर हाथ डालो तो मोदी की कुर्शी हिला देंगे मोदी डरता नहीं है जिसने चोरी किया है जिसने गरीब को लूता है वो कितना ही बड़ा सहनसा क्यों न हो कितना ही बड़ा सहजादा क्यों न हो कितना ही बड़ा अपने आपको तिसमार का क्यों न मानता हो उसको जेल जाना पड़ेगा जेल में जीना पड़ेगा जेल की रोटिस चबा करकर गई उसकी जिन्दगी फूरी होने वाली है मुझे बताओ भाई अगर कोई लूट करता है आपके हक का चिल लेता है तो छोटे लोगों को जेल में बंद करने के लिए कोई चिल लाता नहीं है बड़े जाने चाहिए कि छोटे जाने चाहिए आप मुझे कहेंगे वो मैं करूँगा गुना किया है तो छोटा अदमी जेल जाना चाहिए कि सबसे बड़ा है वो जाना चाहिए बड़ा हो जेल जाना चाहिए तो मैं बड़ों को भेजना हूँ तो अच्छा कर रहा हूँ न सही कर रहा हूँ न और मैं आज बिहार के लोगों को एक और गारंटी दे रहा हूँ जिनों ने बिहार के गरीबों को लूट कर नोकरी के बदले जमिन लिखवाई है कान खोल के सुन लो उनका भी जेल जाने का काउंडाउन शुरू हो चुका है ये जैसे ही ये हेलिकॉप्टर में चक्कर मारने का समय उनका पुरा होगा जेल का रास्ता पैय हो जाएगा बिहार को लूटने वालों को एंडिये सरकार छोड़ेगी नहीं और ये एंडिये की गारंटी है मोदी की भी गारंटी है बाई और बेहनों ये इंडि गड़बंदन वाले अपने राजनितिक स्वार्थ के लिए कुछ भी कर सकते हैं ये लोग बिहार और बिहारियों के अफमान के खिलाब आवाज तक उठाते नहीं हैं कॉंग्रेस के पंजाब के नेता ने बिहार से वहाँ काम करने गए वहाँ मेहनत करके इमानदारी से जीवन जीने वाले हमारे बिहारी मद्दूर भाई बेहनों का गोर अपनान किया बद्दे शब्दों में अपनान किया कहां अब हम उन्हें बिहारियों को पंजाब में गर नहीं देंगे गुछने नहीं देंगे कॉंग्रेस के मिनिस्टर ने कहा है कॉंग्रेस के शाही परिवार ने इसके विशे में मुँपे ताला लगा दिया है क्या कभी कॉंग्रेस के शाही परिवार ने बिहारियों के इतने बड़े अपमान के लिए बिहार से माफी मांगी क्या बिहारियों से माफी माँगी क्या और ये इनको लाल टैन लेकर के मुझरा करने वाली जो जमात है विपी बिहारियों का अप्मान हो रहा है और कॉंग्रेस के चरण चुम रहे हैं कॉंग्रेस के खिलाब एक श्कौत भोलने को त्यार नहीं है कॉंग्रेस का जवान बांगने को त्यार नहीं है आर जेडी में हिम्मत नहीं कि बिहारियों के अपमान पर वो कॉंग्रेस को एक शब्द भी बोल पाए साथियों इंडी गड़ बंदन के एक साथी डीम के के नेता ने बिहारियों के लिए बद्दी बद्दी गालियां बोली तेलंग नाम है कॉंग्रेस के मुक्यमंत्री ने बिहारियों को बला बुरा कहा पस्चिम बंगार की मुक्यमंत्री आए दिन बिहारियों को गालिया देती है लेकिन आरजेडी और कॉंग्रेस के नेताओं ने उनके मुँ से इन लोगों को उनके खिलाब एक शब्द बोलने की हिम्मत नहीं है इन लोगों को आपके स्वाभिमान की चिंता नहीं है इनको बिहार के गवरों की चिंता नहीं है इनको बिहार के होनहार नवजवानों के प्रतिष्ठा की चिंता नहीं है इनको सिर्फ और सिरफ अपने वोट बेंक की चिंता है उनको सिरफ आपके वोट चिंना है उसके लिए भाती भाती की भाशा का उप्योग करते हैं इनके लिए बिहारियों का सम्मान कोई माइने नहीं रखता साथियों मैं हमारे जो फर्स टाइम वोटर है जो पहली बार वोट करने के लिए जाने वाले हैं उनको जरा जंगल राज पार्ट तू से साफदान करना चाहता हूं ये जो फर्स टाइम वोटर है न उनका जन्म होने के बाद उनको जंगल राज कितना भेंग करता वो देखने का आउसर नहीं मिला क्योंकि यहां एंडिये वाले काम करना चुरू किये लेकि जो जंगल राज वालों ने था हो जो मुसीबते खड़ी कर दी थी ये जरा फर्स टाइम वोटरों को पता होना चाहिए वो समय था शाम होने के बाद बाहर निकलना मुश्किल था बाहर से कोई रात में ट्रेन से उतरता था तो स्टेशन से बाहर नहीं निकलता था रात पर स्टेशन पर पड़ा रहता था सुबे उजाला होने के बाद फिर अपने गाउं की तरब निकलता था अपहरान दकैती हत्या ये बिहार का दुर्भाग्य बन गया था नितिजी के नेत्रुप में एंडिये सरकार बिहार को जंगल राज से बहार लेकर आई है वो गुंडे वो डकैत वो लुटे रे अभी छिपे हुए हैं चुप होकर के बैटे हुए हैं मोके की तलास में अगर गलती से भी ये इंडी वाले जराबी मजबुत होते दिखेगे भी तो फिर उनका दाना पानी मिलेगा और ये मिल करके फिर से आपका बविश्य तबाह कर देंगे नव जबानों आपकी जिन्द की तबाह कर देंगे और फिर कभी भी आप उफर करके बाहर नहीं आ पाएंगे बाहिज और बहनों ये हमारा बिहार सामाजिक न्याय की प्रनेता भूमी है और मुझे गर्व है कि अगर किसी ने सामाजिक न्याय की रख्षा की है तो वो बीजेपी और एंडिये ने की है बीते दस साल में देश ने एंडिये को दो बार प्रचंड जनादेश दिया हमने पहली टम में एक दलीत के बेटे को जो कभी बिहार के गवर्णर हुआ करते जे उनको देश का राष्टपती बनाया दलीत को देश का राष्टपती बनाया जब हमें 2019 में दूसरी बार अवसर मिला तो हमारे देश की एक आदिवासी बेटी को देश का राष्टपती बनाया देश के सर्वोच्च समयधानिक पत पर सुसोपित किया राष्टपती पत का गवर्णर काम उन्होंने शुरू किया हमने पिछड़ा आयोक को समयधानिक दरजा दिया कॉंग्रेट ने तीन तीन दसक तर पिछड़ों की इस मांग को ठुकराया था लेकिन मैं आपी के बीच पैदा हुआ हूँ अती पिछड़ों को कैसी जिन्दगी जीनी पड़ी है वो मैंने भोगी है और इसलिए मैंने आते ही आयोक बना दिया पहले केंद्रिय विद्याले नवदय विद्याले और सैनिक स्कुलों में OBC आरक्षन नहीं था ये मोदी ने आकर के उसमें भी हमारे बच्चों के लिए मैंने आरक्षन पक्ता किया मेडिकल की पड़ाई में भी केंद्रिय कोटे में पहली बार OBC आरक्षन हमने लागू किया ये हमारा ट्रेक रकषन है साथ को इसकी विप्रीत आज इंडी घड़बंदन वाले SC, ST, OBC, अती पिछडे उनका सबका आरक्षन चीन किये कि एक बहुत बड़ी साजी सरच रहे है मैं देश को अवगत करना चाहता हूँ ये मैरा कर्तब या मनता है कि देश को मैं जानकरी दूँ इंडी घड़बंदन ने हजारों सेक्षनिक संस्तानों में SC, ST, OBC, अती पिछडे को मिलने वाला आरक्षन बंद कर दिया और वो सारा का सारा अब मुसल्मानों के लिए रिजर्व कर दिया है ये जो किया है वो मैं बताता हूँ एक ही जड़के में बलीतों, पिछडों, अती पिछडों उनका आरक्षन खट्व कर दिया इन्होंने सम्विधान को ताक पर रखकर मुसलिम जातियों को रातो रात OBC बना दिया OBC के हका अरक्षन दे दिया अभी आपने दो दिन पहले कलकत्ता हाई कोड का जज्जमेंट देखा होगा कलकत्ता हाई कोड ने ऐसी डांट लगाई है क्योंकि वहाँ 77 मुसलिम जातियों को रातो रात OBC बना कर OBC का हग उनको दे दिया था भाई ये भेनो हाई कोड ने ऐसी थपड मारी है उनको ठिकाने लगा दिया है ये ऐसे आपके साथ दोखा बाजी करने वाले लोग है ये समिधान के पीट पे छुड़ा पौकने वाले लोग है लेकिन इनसे भी इनकी साजी से कम नहीं हो रही है साथ यों इंडी वाले चाहते है कि बार बार मुसलिम आरक्षन का ए मामला कौट में न फसे कौट हर बार रिजेक न करे तब उपाई क्या तो इंडी गडबंदन वालों ने पक्का कर लिया है कि अगर वह दिल्ली पहुँचेंगे तो पहला काम ये सम्विधान को बदल देंगे सम्विधान को बदल करके S.C.S.T.O.B.C. का आरक्षन वो मुसल्मानों को देने का सम्विधान में बदलाव करेंगे ताकि कौट उनको परिशान न करें ये खेल खेल रहे हैं भाईयों बैनों मैंने ठीक एक मैने पहले इन्नी वालों को चैलेंग किया था देश के हर राचे में जा करके बोला हूँ मैंने उनको इतना ही कहा कि पर यागा आप चुनाओं में आये हो जनता जनारदनी देश के मालिक है जनता जनारदन को लिख करके दो कि हम सत्ता में आएंगे तो हम सम्विधान में परिवरतन नहीं करेंगे हम सत्ता में आएंगे तो SC, ST, OB से का आरक्षन चीन नहीं लेंगे हम सत्ता में आएंगे तो धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं करेंगे हम मुसल्मानों को यहां से चीन कर उनको नहीं देंगे लिख करके दोड़ मैने का एक मैना हुआ एक मैना लिखने की बात चोलो बोलने की हिम्मत नहीं है उनकी इसका मटला पेट में पाप है बिहार में मेरा यादव परिवार है बिहार में मेरा कुर्मी परिवार है बिहार में मेरा कुछ वाहां परिवार है बिहार में मेरा कलवार परिवार है बिहार में मेरा तेली परिवार है मेरा सूरी परिवार है मेरा कानू परिवार है मेरा निशाद परिवार है मेरा पास्वान परिवार है मेरा रविदास परिवार है मेरा मुसहर परिवार है ऐसी हर जाती के सबसे बड़े दुस्पर अगर कोई है तो यार जेडी कॉंग्रेस वाले है ये मुखोटा सामाजिक न्यायका लगाते है लेकिन तुस्टी करन करते है वोट बैंक की राजनिती के गुलाम हो चुके है और वोट बैंक वाले चैसे नचाए ये नाचते रहते हैं और चौबिस के चुनाव में मोदी ने उनको बेनकाब कर दिया है उनका मुखोटा मैंने निचे उतार दिया है साथियो मोदी इनकी साजिसों का भी परदाफास करेगा और विकास के लिए भी उतनी ही मेनद करेगा आने वाले पांच साल बिहार के विकास के लिए अभुद्पुर्वा रहने वाले हैं यह जो डेडिकेटर ट्रेट कोरिडोर यहां से गुजर रहा है यहां फोर लेंड, सिक्स लेंड के हाईवे बन रहे हैं इनसे कंस्ट्रक्शन से जुड़े हर सेक्टर में अब रोजगार बढ़े हैं आने वाले समय में हाँ लोजिस्टिक सेक्टर के लिए बंदारन से जुड़े सेक्टर के लिए बहुत सम्भावना है रोतास हो, कैमूर हो, और अंगाराद हो इस पूरे खेत्र में कुछी आधारित उद्योगों और दूसरे उद्योगों के लिए नए अवसर बनेंगे साथ यो ये खेत्र तो धान का कटोरा है यहाँ आलू जैसी सब्जिया पैदा होती है मोदी सरकार अनाज बन्नारण में भी सहकारिता को बढ़ावा दे रही है इसके तहट दुनिया के सबसे बड़ी बन्नारण योजना पर काम सुरू हो चुका है आने वाले पांच साल में सब्जियों के लिए कोल्ट स्टोरिज करस्टल भी हम बनाने जा रहे हैं साथियों यहां इतनी बड़ी संख्या में मेरी माता ये बहने आई हुई है उनका जीवन आसान बनाना गरीब के इस बेटे का संकप है इसलिए मोदी ने मुप्त नाज और मुप्त इलाज एक गारंटी दी है अब तो मोदी माता और बहनों को और भी गारंटी दे रहा है पहली गारंटी आने वाले सानों में तीन करोर बहनों को हम लगपती दीजी बनाएंगे आने वाले दिनों में हर परिबार में जो भुजुर्ग है सत्तर साल से उपर है अगर वो बिमार है इलाज की जरुत है तो उनके बेटे बेटी को इलाज का खर्चा नहीं करना पड़ेगा ये दिल्ली में आपका बेटा इसका खर्चा करेगा और एक काम मैं आपके लिए करना चाहता हूं मैं आपका बिजली का बिल जीदो करना चाहता हूं और इसलिए हमने पी-ए-म सुर्यगर मुपत बिजली योजना बनाई है और मुपत घर बिजली योजना में आप अपने लिए तो मुपत में बिजली योजना करेंगे ज्यादा बिजली आप बेच सकेंगे और इसके लिए सरकार 16 पैनल लगाने के लिए 75,000 रुपिय तक की आर्थिक मदद हर परिवार को करेगा 75,000 रुपिया और जैसे आपको मोदी सरकार में पक्ता घर सौचाले नल से जल सस्ता सिलिंडर मिला वैसे ही मोदी अपनी हर गारंटी पूरी करेगा मैंने गेस का सिलिंडर देने की गारंटी पूरी की कि ना की जड़ा जोर से बताइए नहीं मैंने गेस का सिलिंडर देने की गारंटी पूरी करी की करी ना तो इस बार मुझे गैस के सिलेंडर पर वोट भी चाहिए भाज़र भाणो ये MP बनाने का नहीं ये PM बनाने का चुनाव है ये देश में एक मजबूर सरकार बनाने का चुनाव है इसलिए आप जब कारा कार से मेरे साथी उपेंदर कुस्वाजी को वोट डालेंगे तो वोट सीधा मुझे मिलेगा शासा राम से शिवेस राम जी को दिया वोट सीधा मोदी को मिलेगा आरा में आरके सिंग को मिल दिया हुआ वोट सीधा मोदी को मिलेगा आप गर कर जाकर मेरी ये बात पहुँचाएगा और एक काम करियेगा करेंगे ज़रा जोर से बताईए करेंगे आप जाकर के हर गर में बताना कि वो मेरे खाती हैं मेरे देश के खाती है विक्षिट भारत बनाने के लिए आपके गाउं में जो भी देवस्तान हो आपके गाउं में जो भी तिर्थस्तान हो वहाँ जाकर के मेरी तरफ से परमात्मा के आगे मत्था टेकना करेंगे मेरी तरफ से परमात्मा को मत्था टेकेंगे अपने गाउं में और मेरी तरफ से परमात्मा को मांगना कि विक्सित भारत बनाने के लिए परबात महा में आशिरवाद दे इतना काम करेंगे पक्ता करेंगे बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद